आन जी and welcome back पिशावर जलमी वर्सिस लहूर कलंदर्स का Eliminator No.1 Saturday को रात आठ बजे है और इस गोन बी वेरी एक्साइटिंग क्योंके दोनों टीमें जो हैं वो देख रही होंगी to eye that spot into the Eliminator 2 जो ये match जीतेगा वो Eliminator 2 में जाएगा जो हारेगा वो सीधा घर so इस stage पर आखे एक match के लिए वापस resume करना PSL दोनों टीमें वो नहीं चाहरी होंगी सबसे पहले इनका head to head देख लेते हैं Lahore और पिशावर ने आपस में 10 matches खेले हैं जिसमें से 8 पिशावर जीता है और 2 लहौर जीता है और पिशावर जलमी is a good team और they're the only team in the playoffs जो अभी तक PSL title जीती मिये और they will be looking to retain, retain नी, regain their title so that they can match Islamah United with two titles तो अभी चलते हम Lahore का squad देख लेते हैं captain जो है इनके वो है Sohail Akhtar उसके लावा इनकी team में है Tamim Iqbal जो की replacement आए है Chris Lane की जगा फकर जमान, मुहमद हफीज, डेविड वीसा, शाहीन अफरीदी, उस्मान चिनवारी, समित पतेल, हारिस रौफ, सुहेल अख्तर, आगा सल्मान, बेंड डंक, फर्जान, जाहिद अली, आबिद अली, मुहमद फिजान, मास खान, देन वियास, और दिलबर हुसेन तो यह लोहर का स्कॉर्ड है, स्कॉर्ड ठीक ही है, इतना कोई अमेजिंग नहीं है, लेकिन एक दो काफी की प्लेयर्स हैं, जिसमें बेंड डंक हैं, जिनों में बहुत जादा अचके मारे थे, और दूसरे, वड़ाइ फील, इस मौहमद अफीज, बिकर्स ही इस इन करते हैं, सो यह उनकी टीम थी, अब चलते हैं, उनकी जर्नी पे, थ्रू दे प्लेयोफ पे पहुंचने के लिए, उन्होंने किस तरह परफॉर्म किया, सबसे पहला मैच था उनका अगेंस्ट मुल्तान सुल्तान्स, जो के वो फाइव विकेट से हार गए, उसके बाद इसल फिरेक्स में, वो 37 रन से जीते फिर इसलाम बात के गएंस्ट फिर से मैच हुया जो 71 रन से वो हार गये, वो फिर्स फाइव मैच जीते और चार आरे , उसके बाद उनकी फॉर्म आईए , और उन्होंने को पर से हराया , एट विकेट से , फिर कराची को isराया , फिर जल्मी को हराया 5 विकेट से, फिर कराची से वो हार के 10 विकेट से और फिर फाइनली लास्ट मैच उन्होंने हराया मुलतान सुल्तान को बाइर 9 विकेट जिसमें क्रिस लिन ने सेंचिनी मारी तो शुरू उनका बहुत गंदा हुआ था लेकिन उसके बाद उन्होंने फॉर्म पिक की थ्री कंसेकटिव मैच जीते और अपनी जगह उन्होंने पकी की थर्ड स्पोर्ट पे आए वो और प्लेओस में अपनी हिस्ट्री में पहली दवा उन्होंने अपनी जगह बनाई ये तो होगी लोहॉर की टीम अब बात करते हैं हम पिशावर जलमी की जलमी आये थे फोर्ट स्पोर्ट पे और काफी मुश्किलों से उन्हों ने अपरी प्ले आउस में जगा बनाई लेकिन उसके बाद जो इन्होंने रिक्रूटमेंट की है जिसके अंदर इन्होंने ये लेके आए हैं फैफ डूपलिसी को वो इनको बहुत ही मेजर बूस्ट मिलेगा और ये उनका स्कॉर्ड है आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन्स पे कैप्टन इनके वहाब रियाज हैं उसके बाद हसन अली, फैफ डूपलिसी, कार्लोस ब्रैथवाइट, श्वेब मलिक, कामरान अक्मल, हार्डेस विल्योन, डैरिन सामी, इमाम उलहक, मौम्मद मोसिन, राहत अली, यासर शा, आदिल अमीन, उमर अमीन, खुर्म शहजाद, आमिर अली, साक्य मेमूद, हैदर तो ये इनका स्कॉर्ड है, बहुत ही अच्छा स्कॉर्ड है, और डूपलिसी के आने से एक दम इनकी बैटिंग लाइप जो वोफट लग रही है, कार्लोस ब्रैथवाइट भी हैं, और मलिक भी हैं, कामरान अक्मल भी हैं, हैदर अली भी हैं, सो जल्मी लोक्स लाइक, उन मुलतान को दे लॉस्ट बाइ 6 रंस और सॉरी 6 विकेट फिर लॉहॉर कलंदर्स के गेंस्ट मैच हुआ विज दे वन बाइ 16 रंस फिर इसलामबा उनाइटेट के गेंस्ट वाश आउट हो गया फिर कराची के गेंस्ट वहार गए 6 विकेट से फिर कोईटा के गेंस्ट बाइ 30 रंस दैन दे फेस्ट इसलामबा उनाइटेट विच दे वान बाइ 7 रंस बाइ डॉक्वित लूइस मेथेड उसके बाद लॉहॉर कलंदर से यहार गए 5 विकेट से और फिर मुलतान से फिर से हार गए 3 रंस से बहुत ही अपस और इनका पूरा टोर्णमेंट था और लुकि कि इन दिस सेंस कि एक तो बड़ी लुकिली वो आ गए टॉप फोन में और उसके बाद उने फैब डूपलिसी भी मिल गए मेरी प्रडिक्शन जो पहले थी वो यह थी कि शायद लोहूर जीट जागा यह मैच लेकिन अफर दे रेक्रूट्मेंट और पिशावर जलमी और फिर लोहूर की हिस्ट्री ट्रैक रेकट देखके अगर पसंद आई है तो लाइक बटन पर क्लिक करें सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और अपने दोस्तों जाद शेयर भी करें I'll see you next time until then Allah Hafiz